दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल पे जिसका नाम है Gautam Online Study. तो आज आपके लिए एक स्पेशल वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं जिसमें कि हम आपके शिक्षण विधियों से जो क्वेश्चन बनते हैं इन सभी क्वेश्चंस को 2011 से लेके 19 तक के जितने भी आपके एग्ज़ाम हुए हैं टेट एग्ज़ाम, सभी एग्ज़ाम के क्वेश्चंस हम यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं और ये आपको पार्ट बाय पार्ट मिलेंगे। कंप्लीट अगर हम बात करें यहाँ पे तो 500 क्वेश्चंस ये हम आपके लिए लेके आने वाले हैं, जिसमें कि आज हम करेंगे फर्स्ट क्लास में क्वेश्चंस, then next part, इसी तरह से आपको तो इस कंप्लीट सीरीज़ को आप जरूर वॉच करिए, ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगी क्योंकि सभी टेट एग्जाम के यहाँ पे क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सभी लोग इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा स्टार्टिंग से ही, क्योंकि आपके लिए ये स्पेशल वीडियो होने वाला है और इसमें आपको सभी शिक्षण विधियों से जो क्वेश्चंस यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। सभी लोग शेयर कर दीजिएगा इस प्रीमियर सेशन को। पहला क्वेश्चन है, किंडरगार्टन शिक्षा प्रणाली में शिक्षक का स्थान है नियंत्रक का, निर्देशक का, पथ प्रदर्शक का या अनावश्यक। किंडरगार्टन शिक्षा प्रणाली में शिक्षक का जो स्थान है यहाँ पे किस रूप में है? पथ प्रदर्शक का है। किसमें? पथ प्रदर्शक का है यहाँ पे शिक्षक का स्थान। सेकंड क्वेश्चन देखिए, किंडरगार्टन शिक्षा प्रणाली में सर्वाधिक महत्व दिया जाता है नियंत्रक का, निर्देशक का, पथ प्रदर्शक का या हस्तकलाओं का। तो किंडरगार्टन जो शिक्षा प्रणाली है इसमें सर्वाधिक जो महत्व दिया जाता है वह आपके पथ प्रदर्शक को ही दिया जाता है। तो सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्ड, कौशलों के लिए सही उपयोग से शिक्षक प्रशिक्षण में सुनिश्चित की जा सकती है श्रम की महत्ता, धन की उपलब्धि, गुणवत्ता या सफलता। तो कौशलों के सही उपयोग से शिक्षक प्रशिक्षण में सुनिश्चित की जा सकती है आपकी गुणवत्ता। बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका सी, गुणवत्ता सुनिश्चित की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन फोर, प्रस्तावना कौशल कक्षा अध्यापन क्रिया की स्थित है प्रारंभिक, मध्य, अंत्य या इनमें से कोई नहीं। तो प्रस्तावना कौशल कक्षा अध्यापन क्रिया की जो स्थित है यहाँ पे आपके प्रारंभिक स्थित है। तो राइट आंसर क्या है? ए, बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। तो सभी क्वेश्चंस को आप अच्छे से इसमें प्रिपेयर कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आपको हम प्रोवाइड करवा देंगे। ठीक है, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव, दृश्य काव्य में गिना जाता है गद्य, पद्य, कथा या नाटक। तो दृश्य काव्य में गिना जाता है आपका नाटक। डी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है क्वेश्चन फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्स, काव्य और गद्य के बीच की विधा है चंपू, नाटक, लेखन या अनुवाद।
तो काव्य और गद्य के बीच की जो विधा है यहाँ पे अगर हम बात करें तो राइट आंसर क्या होगा आपका? बी आपका करेक्ट आंसर है। सिक्स क्वेश्चन का बी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सेवन, आधुनिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत अति विशिष्ट स्थान है प्रश्नावली प्रणाली का, यांत्रिक प्रणाली का, लेखन प्रणाली का या अभ्यास प्रणाली का। तो आधुनिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत जो अति विशिष्ट स्थान है वह आपकी यांत्रिक प्रणाली का है। किसका है? यांत्रिक प्रणाली का है। तो बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एट, यांत्रिक प्रणाली को किस वर्ग के छात्रों को लाभ मिल रहा है? प्राथमिक विद्यालय के, उच्च विद्यालय के, कॉलेज के या ये सभी? क्या होगा? देखिए यांत्रिक प्रणाली का जो लाभ मिल रहा है आपके सभी को मिल रहा है, प्राथमिक विद्यालयों को भी मिल रहा है, उच्च विद्यालयों को भी मिल रहा है और कॉलेज को भी मिल रहा है। तो यहाँ पे डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नाइन है हमारा, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की स्थापना की जाएगी शैक्षिक रूप से पिछड़े प्रखंडों में, जहां राष्ट्रीय औसत से कम ग्रामीण स्त्री साक्षरता है, जहां जेंडर अंतराल राष्ट्रीय औसत से ऊपर है, या केवल दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्रों में। तो जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की स्थापना की जाएगी यह आपके शैक्षिक रूप से जो पिछड़े प्रखंडों में की जाएगी, शैक्षिक रूप से पिछड़े प्रखंडों में। तो ये आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नाइन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेन, शिक्षा तथा भाषा का संबंध है। शिक्षा के माध्यम से भाषा सीखी जाती है, भाषा तथा शिक्षा का संबंध अस्पष्ट है, अधिकांश शिक्षा भाषा के माध्यम से ली एवं दी जाती है, एवं भाषा एवं शिक्षा में कोई संबंध नहीं है। तो शिक्षा तथा भाषा का संबंध है, क्या होगा राइट आंसर आपका यहाँ पे? देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा, भाषा एवं शिक्षा में कोई भी संबंध नहीं है। ठीक है, डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पे क्वेश्चन टेन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इलेवन, समाजीकरण में शिक्षा को भूमिका निभानी चाहिए अभिकर्ता की, प्रशासक की, परामर्शदाता की या उपयुक्त सभी की। बिल्कुल समाजीकरण में जो शिक्षा को भूमिका निभानी चाहिए यहाँ पे अभिकर्ता की, प्रशासक की, परामर्शदाता की, सभी की भूमिका निभानी चाहिए। ठीक है, तो डी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ट्वेल्व क्वेश्चन देखिए, कक्षा में संवाद अनिवार्य रूप से होना चाहिए, काल्पनिक, तदनुभूतिक, अमूर्त या गैर विवरणात्मक। बिल्कुल राइट आंसर है आपका, कक्षा में संवाद अनिवार्य रूप से होना चाहिए, तदनुभूतिक। ठीक है, तदनुभूतिक भी आपका करेक्ट है। थर्टीन क्वेश्चन, गद्य शैली की विशेषता है समास बहुलता, संधि का प्रयोग, विभक्ति युक्त या उपसर्ग युक्त। गद्य शैली की विशेषता है, देखिए गद्य शैली की जो विशेषता है समास बहुलता, ये आपका यहाँ पे राइट आंसर है। तो सभी लोग अगर अब आपने अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन, मीडिया जाना जाता है प्रथम सत्ता वर्ग, द्वितीय सत्ता वर्ग, तृतीय सत्ता वर्ग या चतुर्थ सत्ता वर्ग। तो मीडिया जाना जाता है यहाँ पे अगर हम बात करें तो चतुर्थ सत्ता वर्ग, डी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है ट्वेंटी क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी वन, शिक्षण प्रभावकारिता को प्रभावित करने वाला एक सर्वाधिक शक्तिशाली कारक किससे संबंधित है? देश की सामाजिक व्यवस्था से, समाज की आर्थिक स्थिति से, विद्यमान राजनीतिक व्यवस्था से या शैक्षणिक व्यवस्था से। तो देखिए जो शिक्षण प्रभावकारिता है इसको जो प्रभावित करने वाला एक जो सर्वाधिक शक्तिशाली कारक है वह संबंधित है आपके किससे? शैक्षणिक व्यवस्था से संबंधित है, शैक्षणिक व्यवस्था। डी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू, अच्छे शिक्षण के लिए क्या क्या अपेक्षित है? निदान, उपचार, निदेश, प्रतिपुष्टि। तो अच्छे शिक्षण के लिए क्या क्या अपेक्षित है? नीचे दिए गए गुट से आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें राइट आंसर की तो यहाँ पे बिल्कुल आपका सभी ऑप्शंस यहाँ पे अच्छे शिक्षण के लिए जो अपेक्षित है, निदान, उपचार, निदेश, प्रतिपुष्टि, सभी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी थ्री, विद्यालय प्रबंधन एवं हॉस्पिटल प्रबंधन दोनों पूर्णतः भिन्न है या एक ही है, या भिन्न है होते हुए भी कुछ समान पक्ष रखते हैं या एक सम स्रोतीय माने जाने चाहिए। तो विद्यालय प्रबंधन एवं जो हॉस्पिटल प्रबंधन है ये दोनों आपके भिन्न होते हैं, पर भिन्न होते हुए कुछ समान पक्ष रखते हैं। तो यहाँ पे सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा ट्वेंटी फोर, मुक्त एवं दूरस्थ अधिगम के अंतर्गत संप्रेषण हेतु मुख्य अवरोध व्युत्पन्न होते हैं। मानवीय शिक्षक के माध्यम से, दूरी जो वास्तविकता है, अनुदेशनात्मक सामग्री की गुणवत्ता या प्रस्तुत होने वाले विषय वस्तु की प्रकृति। राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल देखिए आपका सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, अनुदेशनात्मक सामग्री की गुणवत्ता। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, निम्न पंक्तियों में कौन सा दर्शन इंगित होता है? शिक्षा अपना उद्देश्य प्रक्रिया एवं साधन में पूर्णतः बालक के जीवन तथा बालक के अनुभवों में खोजती है। तो इसमें क्या इंगित होता है? आदर्शवाद, यथार्थवाद, प्रकृतिवाद या प्रयोजनवाद। इसमें इंगित क्या हो रहा है यहाँ पे? तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आदर्शवाद इंगित हो रहा है आपके। देखिए शिक्षा अपना उद्देश्य प्रक्रिया एवं साधन में पूर्णतः बालक के जीवन तथा बालक के अनुभवों में खोजती है आपके आदर्शवाद। तो ये आपके यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला देखिए क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से ज्ञान संबंधी योग्यता का उच्चतम स्तर क्या है? ज्ञान संबंधी योग्यता का उच्चतम स्तर क्या है? मूल्यांकन करना, जानना, समझना या विश्लेषण करना। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो मूल्यांकन करना, जो ज्ञान संबंधी योग्यता का जो उच्चतम स्तर क्या है, मूल्यांकन करना, ये आपका यहाँ पे राइट आंसर है। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन देखिए, आधुनिक भारतीय शिक्षा में किसने प्रकृतिवाद के संप्रत्यय को औपचारिक रूप से प्रारंभ किया है? प्रकृतिवाद के संप्रत्यय को औपचारिक रूप से प्रारंभ किया है किसने? टैगोर ने, विवेकानंद ने, गांधी जी ने या अरविंद ने? किसने किया है आपके? तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो राइट आंसर क्या होगा? टैगोर ने। आधुनिक भारतीय शिक्षा में प्रकृतिवाद के संप्रत्यय को औपचारिक रूप से प्रारंभ किया है टैगोर ने। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 28, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 1986 है इसमें शिक्षा पर विचार किया गया है नि-, निवेश के रूप में, प्रत्यागमन के रूप में, या राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में, या सामाजिक कार्यक्रम के रूप में। क्या होगा आपका करेक्ट आंसर? बिल्कुल देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका सी, राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में। सी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है 28 क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 29, शैक्षिक पर्यवेक्षण के कार्य क्या हैं? शैक्षिक पर्यवेक्षण के कार्य क्या हैं? अभिभावकों से संपर्क स्थापित करना, परामर्शदाता के रूप में कार्य करना, कक्षा निरीक्षण करना, या ये सभी। देखिए शैक्षिक पर्यवेक्षण के जो कार्य होते हैं वो आपके अभिभावकों से संपर्क स्थापित करना भी होता है, परामर्शदाता के रूप में कार्य करना भी होता है, कक्षा का निरीक्षण करना भी होता है। तो ऑल ऑफ दिस यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है डी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए 30 क्वेश्चन, शैक्षिक पर्यवेक्षण को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं? नेतृत्व कौशल, स्पष्ट निर्देशन, संचार कौशल और प्रबंधकीय ज्ञान, या ये सभी। शैक्षिक पर्यवेक्षण को जो प्रभावित करने वाले कारक होते हैं वो होते हैं आपके नेतृत्व कौशल, स्पष्ट निर्देशन, संचार कौशल एवं प्रबंधकीय ज्ञान। तो डी आपका यहाँ पे राइट आंसर है 30 क्वेश्चन का। तो ये आज के हमारे 30 क्वेश्चन थे जो कि आपके 2011 से 2019 के जितने भी टेट एग्जाम हुए ना, इन सभी एग्जाम से शिक्षण विधियों से हमने ये क्वेश्चन लिया है, ठीक है। तो इसको आपको कंप्लीट करना है सीरीज को, जितने क्वेश्चन हम आपको इसमें पार्ट बाई पार्ट प्रोवाइड करें, सभी वीडियो को आप देखिए, क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, ठीक है, जिससे कि आपके एग्जाम में आने की संभावना भी है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.